हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको कैसे मैंने चार महीने में थर्टी परसेंट का प्रॉफिट लाया मेरे पोर्टफोलियो से दिखाना चाहता हूँ। अगर आप नए हैं तो मेरा प्लेलिस्ट को जाइए और स्मॉल केस को देखिए, वहाँ मैंने आपको ओ, ओ, स्टॉक्स के बारे में और स्मॉल केसेस के बारे में बताया है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। चलो फ्रेंड्स, देखते हैं कैसे मैंने चार महीने में थर्टी परसेंट का प्रॉफिट लाया। देखिए फ्रेंड्स, इस ये स्मॉल केस में मैंने seventeen thousand twenty three two hundred thirteen rupees invest किया था। इस इसमें मुझे अभी प्रॉफिट है thirty one point one four percent, माने एट थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट है। इस स्मॉल केस में मैंने कौन से स्टॉक्स लिया था वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। पहला स्टॉक कर्नाटका बैंक मैंने सिक्सटी सिक्स रुपीज़ में लिया था, वो अभी हंड्रेड एंड फोर्टी फोर रुपीज़ में ट्रेड कर रहा है। सेकंड स्टॉक है इंडियन बैंक, जिस वो जो स्टॉक ने मैंने वन फिफ्टी वन रुपीज़ में लिया था वो अभी टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ में ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक्स में मैंने जुलाई फोर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में क्रिएट किया था। यूको बैंक मैंने इलेवन रुपीज़ में लिया था, अभी ट्वेंटी रुपीज़ में ट्रेड कर रहा है। ओरिएंट पेपर मैंने ट्वेंटी फोर नाइन्टी फाइव पैसा में लिया था, अभी ये थर्टी नाइन ट्वेंटी पैसा में ट्रेड कर रहा है। हुडको थर्टी फाइव रुपीज़ में लिया था, अभी फिफ्टी रुपीज़ में ट्रेड कर रहा है। इलेक्ट्रो स्टील कैस्टिंग्स मैंने थर्टी वन रुपीज़ में लिया था, अभी फोर्टी वन रुपीज़ में ट्रेड कर रहा है। जीआईसी हाउसिंग फाइनेंस, इस स्टॉक का मैंने हंड्रेड एंड एटीन रुपीज़ में लिया था, अभी वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ में ट्रेड कर रहा है। गुजरात इंडस्ट्रीज पावर लिमिटेड, इस स्टॉक का मैंने सेवेंटी सेवन रुपीज़ में लिया था, अभी ये एटी सिक्स रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। ऑरिकॉन एंटरप्राइजेस ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में लिया था, अभी ट्वेंटी सेवन रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। देखिए फ्रेंड्स, एवरी स्टॉक पॉजिटिव में है, एक भी स्टॉक नेगेटिव में नहीं है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और मेरे स्मॉल केस प्लेलिस्ट को भी चेकआउट कीजिए। Thank you friends.